नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों ration card में नया फैमिली का नाम को हम किस प्रकार से जोड़ सकते हैं ऑनलाइन खुद से घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से, या फिर दोस्तों ration card में सदस्य का नाम गलत है तो उस नाम को हम किस प्रकार से सुधार कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से। तो दोस्तों अगर आप नाम को जोड़ना चाहते हैं या फिर नाम में किसी भी प्रकार का गलती है तो उस नाम को आप सुधार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को complete देखना होगा। इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ration card में नया फैमिली का नाम को जोड़ने के लिए या फिर फैमिली का नाम को सुधार करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, तो सबसे पहले अपना मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में टाइप करना है एन एफ एस ए। इस प्रकार से टाइप करना। टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है एन एफ एस ए, इस लिंक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों भारत सरकार का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है ration card, ration card के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ration card details on state portals, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम जो है कि इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ पे जो है कि आपका स्टेट का नाम यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिल रहा है, तो फिर आपको क्या करना होगा दोस्तों, अगर आप मोबाइल यूज कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है थ्री डॉट, थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है डेस्कटॉप साइट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सभी स्टेट का नाम जो है कि इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट पे क्लिक करना होगा और क्लिक करके दोस्तों चेक करना होगा कि आपके स्टेट में ration card में फैमिली का नाम जोड़ने के लिए या फिर नाम में सुधार करने के लिए ऑप्शन आया है या नहीं आया। एक बार यहां से आपको चेक कर लेना है, क्योंकि दोस्तों किसी किसी स्टेट में ऑनलाइन की सुविधा है और किसी किसी स्टेट में जो है कि अभी तक भी ऑफलाइन की सुविधा है।
तो अब आपको क्या करना होगा, जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट पे क्लिक करना होगा। तो चलिए हम इस प्रकार से क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक इन नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाता है। तो अब आपको क्या करना होगा, ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से ऑफिशियल पेज ओपन हो जाता है और दोस्तों इस पेज पर आने के लिए इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों अब यहाँ से आपको क्या करना होगा, तो एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है कार्ड होल्डर लॉगिन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे क्या करना होगा, तो दोस्तों सबसे पहले इस बॉक्स में अपना राशन कार्ड नंबर को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो है कार्ड कार्ड यहाँ प्रकार को आपको सिलेक्ट करना होगा, किस प्रकार का आपका राशन कार्ड है, तो यहाँ से राशन कार्ड का प्रकार को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में अपना पासवर्ड को फिलअप करना होगा। तो पासवर्ड में क्या फिलअप करना होगा, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए उदाहरण बताया गया है कि जिनके नाम से राशन कार्ड है उनका लास्ट एट डिजिट का आधार नंबर इस बॉक्स में फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों इस प्रकार से बहुत सारे यहाँ पे सर्विस का नाम देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ से जो है कि सब कुछ आप राशन कार्ड में सुधार कर सकते हैं या फिर नाम जोड़ सकते हैं। दोस्तों देखिए फर्स्ट में यहाँ पे जो दिया गया है परिवार के अगर आप नाम जोड़ना चाहते हैं राशन कार्ड में तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया गया डीलर बदलने के लिए, मोबाइल नंबर सुधार करने के लिए या फिर लिंक करने के लिए, मेंबर ट्रांसफर करने के लिए, आधार नंबर में सुधार या परिवर्तन करने के लिए, सदस्य का नाम में परिवर्तन करने के लिए, मुखिया के नाम का परिवर्तन करने के लिए, परिवार के सदस्य को यहाँ पे नाम हटाने के लिए, यानी राशन कार्ड में अगर आप नाम हटाना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो है कि राशन कार्ड में नाम को हटा सकते हैं। राशन कार्ड सरेंडर करने के लिए, जेंडर चेंज करने के लिए, रिलेशन चेंज करने के लिए, डेट ऑफ बर्थ चेंज करने के लिए, इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिया गया है। तो दोस्तों राशन कार्ड में हमें नाम को सुधार करना है, यानी फैमिली का जो नाम है राशन कार्ड में उस नाम को सुधार करना है या फिर नया फैमिली का नाम को जोड़ना है। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, तो दोस्तों एक ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है सदस्य का नाम परिवर्तन, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए राशन कार्ड का पूरा डिटेल्स इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों जैसे आप नीचे आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है कि परिवार के किसी एक सदस्य को चुने और आधार संख्या डाले। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना होगा, तो इसमें किसी फैमिली का नाम को यहाँ से आपको सिलेक्ट करना होगा, यानी कहने का मतलब जो राशन कार्ड में फैमिली का नाम है यहाँ से सबसे पहले सिलेक्ट करना होगा। यानी कहने का मतलब यही है दोस्तों कि जिस फैमिली का नाम में सुधार करना चाहते हैं उसका नाम जो कि यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में इस बॉक्स में जो है कि जिनका नाम को सिलेक्ट किए हैं उनका इस बॉक्स में आधार नंबर को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है स्टेप टू में select a member to change name, यानी कहने का मतलब है कि जिस मेंबर्स का नाम को चेंज कर रहे हैं उसका नाम जो कि यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। तो दोस्तों जैसे हम इस पे क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से मेंबर्स का नाम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो जिस मेंबर्स का नाम गलती है यहाँ से सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से सिलेक्ट करना होगा कि मेंबर्स के नाम में गलत है या मेंबर्स का फादर्स नेम या हस्बैंड के नेम गलत है या फिर मदर्स के नेम यहाँ पे गलत है। तो दोस्तों यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है कि मेंबर्स का नाम गलत है तो नाम वाले के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो इस बॉक्स में जो सही नाम है, जो आधार कार्ड पे नाम दिया हुआ है, उस नाम को दोस्तों इस बॉक्स में इंग्लिश में फिलअप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में हिंदी में नाम को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप नीचे आते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट में यहाँ पे आप आधार कार्ड को अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आधार कार्ड को अपलोड करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। और दोस्तों इसका साइज कितना होना चाहिए, 200 केबी के अंदर में होना चाहिए। जेपीजी या पीएनजी में आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक अपलोड करना होगा, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को अपलोड करना होगा। इसका जो है कि 200 केबी से आपको अंदर में रखना है, जेपीजी पीएनजी में अपलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म क्या होता है, कहाँ से हमें मिलेगा, कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप बैक होते हैं तो दोस्तों यहाँ पे थ्री लाइन के ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डाउनलोड, डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए डिक्लेरेशन का फॉर्म जो कि इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों यहाँ से अब आपको क्या करना होगा, तो फर्स्ट में दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है self declaration form for name change. Name change करने के लिए दोस्तों पहला वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। तो दोस्तों इसी प्रकार से दोस्तों राशन कार्ड में जो जो भी आप जो है कि अपडेट कर रहे हैं राशन कार्ड में, उस फॉर्म को यहाँ से जो है कि डाउनलोड कर लेना है। अब डाउनलोड कैसे करना है तो दोस्तों इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए डाउनलोड नहीं हुआ है, तो डाउनलोड नहीं हुआ तो अब आपको क्या करना होगा, इस पर लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है open in new Chrome tab, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए फॉर्म जो कि यहाँ पे सही तरीके से तो दोस्तों इस फॉर्म पे हम चलिए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस फॉर्म को अब आपको क्या करना होगा, तो इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद दोस्तों वहां पे अपलोड कर देना है इस फॉर्म को। तो दोस्तों यहाँ से अपलोड कर देना है और अपलोड करने के बाद फिर आपको क्या करना होगा, सेंड रिक्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर आपको एक एक्नॉलेजमेंट आईडी नंबर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसको आपको क्या करना होगा, सबसे पहले स्क्रीनशॉट कर लेना है। उसी से आप स्टेटस चेक कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप राशन कार्ड नंबर से भी आप स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से राशन कार्ड में नया फैमिली का नाम को जोड़ सकते हैं इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके।
परिवार के सदस्य को जोड़ना। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं वैसे दोस्तों सेम स्टेप वही देखने के लिए यहाँ पे भी मिलेगा और इसमें जो है कि अपना परिवार का नाम को जोड़ सकते हैं। दोस्तों ये सिर्फ जो है कि झारखंड के लिए है, पर आपको चेक कर लेना है कि आपके स्टेट में ऑनलाइन की सुविधा है कि ऑफलाइन की सुविधा है। अगर ऑनलाइन की सुविधा है तो इसी प्रकार से अपना राशन कार्ड में फैमिली का नाम को जोड़ सकते हैं या फिर फैमिली का नाम को सुधार कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।